इन दोनों ही खेतों में हमने एक साथ बुआई की थी। ये ज्वार के खेत हैं दोनों। ये वाला देख सकते हैं, थोड़ी सी इसमें हल्का पीलापन है और ये वाला खेत आप देख रहे हैं, बिल्कुल लश ग्रीन इसके पत्ते दिख रहे हैं आपको। नमस्कार किसान भाइयों, नमस्ते किसान चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं भंवर सिंह मंडीवाल और आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि किस तरह से नैनोयूरिया को हमें यूज़ करना चाहिए। बहुत सारे टॉपिक है, उसको आज उनको हम क्लियर करेंगे आज। बहुत सारे लोगों को डाउट होता है कि हमें नैनोयूरिया क्यों यूज़ करना चाहिए, नैनोयूरिया कैसे काम करता है, या फिर इसको हम किसी खरपतवार नाशक, कीटनाशक या फंजीसाइड के साथ में इसका उपयोग करना चाहिए या नहीं, और कितनी इसकी मात्रा हमें लेनी चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसमें सावधानी कौन सी हमें रखनी है, ये इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्योंकि सावधानी बेहद ज़रूरी है इसी काम में। और हमारे हिंदुस्तान की इफ़को कंपनी ने बनाया है नैनोयूरिया, जो कि पूरे वर्ल्ड में पहला नैनोयूरिया है। और आने वाले टाइम में ऐसे नैनो फर्टिलाइजर्स बहुत सारे आने वाले हैं, जिसके बारे में आपको मैं अपडेट्स देता रहूँगा। और वैसे भी ये ऐसे ऐसे संसाधन हैं जो किसान की आने वाली नई टेक्नोलॉजीज़ के साथ में इसका प्रयोग करना बहुत ज़रूरी है। तो पहली की बात कर लेते हैं कि हमें नैनोयूरिया क्यों यूज़ करना चाहिए। नैनोयूरिया की आधे लीटर की बोतल हमारे एक एकड़ के फार्म के लिए बहुत काफ़ी होती है। यूरिया एक बहुत ही सूक्ष्म तत्व है जो नाइट्रोजन की पूर्ति हमारे पौधों में बहुत बखूबी करता है। और ये ऐसी टेक्नोलॉजी से बनाया गया है कि पौधे में ये सीधा एब्जॉर्ब होता है स्प्रे के माध्यम से या पर्णीय छिड़काव के माध्यम से, जिसको हम बोल सकते हैं। तो इसका यूज़ क्यों करना चाहिए? क्योंकि ये इतना बढ़िया काम करेगा। अच्छा, इसकी मेन बात ये है कि जैसे मान लीजिए कईयों के दिमाग में ये भ्रांति है कि हमें इसको फिर बेसल डोज में हम कौन सा यूरिया यूज़ करें, तो बेसल डोज में हमें वही दानेदार फॉर्म वाला यूरिया यूज़ करना है, क्योंकि नैनोयूरिया की एक खासियत है, इसको हम केवल और केवल पर्णीय छिड़काव के लिए यूज़ कर सकते हैं। हमें इसको ड्रिप या पानी में नहीं देना है किसी भी माध्यम से। और इसका फ़ायदा क्या होगा, जैसे मान लीजिए हमें खड़ी फसल में हमने कई बार यूरिया हम डालते हैं या हमने छिड़काव करते हैं बारिश के साथ या पानी उसके बाद में चलाते हैं, तो 75% जो यूरिया है वो वेस्ट चला जाता है और केवल 25% यूरिया ही हमारे पौधों में काम देता है। तो इसलिए सबसे बढ़िया बात यह है कि हमारा जो इन्वायरमेंट को जो नुकसान पहुंच रहा है एक्स्ट्रा यूरिया की वजह से, एक तो उसका बचाव हो गया। दूसरे टॉपिक पर बात करते हैं कि नैनोयूरिया कैसे काम करता है। तो मैं आपको इसके लिए बता देता हूं कि नैनोयूरिया जब भी हम किसी भी फसल में पत्तियों पर छिड़काव के माध्यम से इसका उपयोग करते हैं तो मिट्टी में इस, इसका उपयोग होता नहीं है। छिड़काव के लिए एक लीटर पानी में दो से चार एम एल प्रति दर से मिलाया जाता है, प्रति लीटर की दर से मिलाया जाता है। पत्तियों के स्टोमेटा के माध्यम से ये पौधे की कोशिकाओं में चला जाता है, वहाँ पर ये स्टोर हो जाता है और हो जाता है और फ्लोएम यानी पत्ते की जो छाल होती है, पेड़ की जो छाल होती है, उसके माध्यम से ये पूरे पौधे में फैलता है, जिस तरह से इसका यूज़ होता रहता है। तो ये बहुत अच्छा बात है कि हम लोग इसका यूज़ करने का एक ईजी तरीका है कि स्प्रे करके इसको यूज़ कर सकते हैं। बेसल डोज में हम वही नैनोयूरिया जो दानेदार फॉर्म में जो यूरिया आता है उसी को इस्तेमाल करेंगे।
तीसरा क्वेश्चन हमारा ये होता है कि क्या नैनोयूरिया के साथ में किसी और चीज़ों का इस्तेमाल हमें करना चाहिए? बिल्कुल हाँ, कर सकते हैं। हम नैनोयूरिया के साथ में खरपतवार नाशक का यूज़ कर सकते हैं, कीटनाशक का यूज़ कर सकते हैं, फंजीसाइड का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर अपने दिमाग में या आपके दिमाग में कभी फिर भी ये डाउट हो कि ये कहीं हमारे पौधों को नुकसान नहीं करे, तो उसके लिए आप खुद अपने माध्यम से ही एक प्रयोग कर सकते हैं। आप एक लीटर पानी लीजिए और दो एम एल आप नैनोयूरिया लीजिए या चार एम एल आप नैनोयूरिया ले लीजिए और जो भी फंजीसाइड या इंसेक्टिसाइड या खरपतवार नाशक आप यूज़ करना चाहते हैं उसको उसमें मिक्स कीजिए। अगर ये दूध की तरह फटने जैसा नहीं दिख रहा हो तो ये मान के चलिए कि ये हमारे पौधों के लिए किसी तरह का नुकसान करने वाला नहीं है। तो ये एक आप इस तरह से देख भी सकते हैं। बाकी ऐसा कोई भी फंजीसाइड, इंसेक्टिसाइड या खरपतवार नाशक नहीं है, हर्बिसाइड नहीं है जिसके साथ में आप इसका उपयोग नहीं कर सकते। आप सभी के साथ इसका उपयोग कर सकते हैं। कितनी मात्रा इसकी लेनी होगी? हम अगर दलहनी फसलों में इसका पर्णीय छिड़काव करने के लिए यूज़ करते हैं तो केवल दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से हमें इसको स्प्रे कर में काम में लेना है। और उसके अलावा जितनी भी सब्जी वर्गीय फसलें हैं और दलहनी के अलावा जितनी भी बाकी जो परंपरागत हम कृषि करते हैं उन फसलों में सभी में आप चार एम एल प्रति लीटर की दर से इसका पर्णीय छिड़काव करें। कब करना चाहिए पर्णीय छिड़काव? फसल लगाने के 30 से 35 दिन की अवस्था में इसका प्रयोग हम कर सकते हैं। दूसरा उपयोग हम कर सकते हैं जब फ्लावरिंग का स्टेज आ गया हो, फूल फाल आने लगे हों, उस सबसे पहले हम इसका दोबारा फिर उपयोग कर सकते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात जो मैं शुरू शुरू में आपको बताया कि सावधानी हमें रखनी है। सावधानी मतलब हमारे फार्म में जो भी काम कर रहा है, स्प्रे की मशीन के साथ में स्प्रे कर रहा है, तो उस बंदे को हमेशा ये ध्यान रखना है कि मुंह पे मास्क लगा के यूज़ करें, क्योंकि ये नैनो पार्टिकल्स होते हैं, हवा में घुल जाते हैं और हमारे स्किन के माध्यम से और श्वास के माध्यम से शरीर में जाएंगे तो ये एडिशनल एक्स्ट्रा जाता है तो शरीर में वो नुकसान पहुंचा सकता है। और ये माध्यम नहीं है, हमारा शरीर इस तरह की अवस्था को लेता नहीं है, इसलिए हमें हमेशा ध्यान रखना है कोई भी खेत में स्प्रे करिए तो हम मुंह पे मास्क हमेशा रखना चाहिए। जानकारी बढ़िया लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं कि आपको और किस तरह की जानकारी आपको चाहिए, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें ज़रूर।